हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं विश्व। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट excel में रो के नीचे ब्लैंक रो कैसे इंसर्ट करते हैं बिना पूरी रो को डिस्टर्ब किए हुए। एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस कॉलम में हमने संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे टाइप किया हुआ है और यहाँ पर इस कॉलम में one two three four five type किया हुआ है। अब अगर हम ये चाहते हैं कि जो संडे मंडे वाला कॉलम है यहाँ पर हर रो के नीचे एक ब्लैंक रो आ जाए, लेकिन ये one two three four five है ये डिस्टर्ब ना हो, ये ऐसे का ऐसे ही रहे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले कंट्रोल बटन अपने कीबोर्ड में प्रेस करके होल्ड कर लीजिए। उसके बाद पहले वाली रो को छोड़ करके दूसरे वाले पे क्लिक करते जाइए। याद रहिए, याद रखिएगा आपको क्लिक करना है, ड्रैग नहीं करना है, ठीक है। तो ये हमने मंडे पे क्लिक किया, उसके बाद हमने ट्यूसडे पे क्लिक किया, उसके बाद हमने वेडनेसडे पे क्लिक किया, उसके बाद हमने थर्सडे पे क्लिक किया, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल बटन जो है वो छोड़ दीजिए। उसके बाद कर्सर यहाँ बीच में कहीं ले जाकर के राइट क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको ये देखिए इंसर्ट का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इस पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर शिफ्ट सेल डाउन पे सेलेक्ट करिए और यहाँ से ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए।